सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल गुरूजी चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट टेक्नलोजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए नुश्कार दोस्तों मैं गौरव आपका बहुत सबस्क्राइब करता हूँ सब्सक्राइब के लिए लिए लाइव वीडियो का तो अभी आप छोड़ दो कुछ भी जिकर क्योंकि पता नहीं कब होगा सिस्टम सेट आज भी बहुत ट्राइब किया पंगा आज पर मजा नहीं वीडियो कर जाती है आउडियो कर जाता है लेकिन ये बहुत जिल्द रिजॉल्फ हो जाएगा फिलाल दोस्तों यहां पर सवाल बहुत सारे हैं मेरे इस आईफोन में जिसका काम है सिर्फ सवाल बताना लाइव तो करना इसके बसकी बात है नहीं जो पहला सवाल है वो कुछ उधर भी है तो बस यार यही है फिलाल के लिए मसाला बाकी जो मसाला है वो यही है संडे टेक मसाला अगला सवाल है चिराग का वोलते है गरूजी आपकी टेक एकस्पलेन वाली वीडियो से बहुत कुछ सिखने को मिला है और आगे भी बहुत कुछ नया नया जानने को और सीखने को मिलेगा, thank you very much भाई, love you, बहुत अच्छी बात लगी चिराग मुझे आपकी कि आपने इसमें सर नहीं बोला, खुश नहीं बोला, आपने भाई बोला बहुत अच्छी बात है यार, तो ऐसे ही मैं कोशिश करूँगा, मेरी उम्मीद यहीं रहती है, कि जो भी नई वीडियो है, उसके अंदर आपके लिए कुछ खास हो, कुछ नया हो, कुछ यूनीक हो और हम ऐसी नॉलेज को शेयर करते रहें, बीच बीच के अंदर दूसरे तरगी वीडियोज भी आती रहती हैं, टेक न्यूस भी चलते रहती है, अन्वाक्सिंग भी आती रहती है, ओपिनियन्स भी आते रहती है, टेक स्प्रेंट वीडियोज भी है, तो बहुत सारी वराइटी है, सब आपके लिए है, और मुझे काफी खुशे मिलती है, जब हम ऐसा आपस में नॉलेज को शेयर करते हैं, अगला सवाल है, आप शुब हम का बोलते हैं, कि वीडियो में लाइटिंग कैसे ठीक करें, देसी जुगाड से, शुब में देको बात ऐसी है, देसी जुगाड इस बात का है, कि देखो पहली बात तो यह है, कि आप शुट करो डे लाइट में, जितना जदा आप नैचरल लाइट को यूज करोगे, फर जापल, गुरू में खिड़की है, वहाँ से रोशनी आ रही है, तो उस तरफ फेस करी वीडियो बनाओ, तो वो सबसे सही रहेगा, इसके अलावा अगर आपको बजट में करना है, तो आप ऐसे में एक लाइट लेके आज़ो, बेसिकली क्यों टॉर्च होगे, अबर्जेंस लाइट होगे, लेडी वाली, नैचुरल लाइट को सबसे बढ़िया देसी जुगार वही है, अगला सवाल बुचा है, मनीश ने बोलते हैं, कि हार्डवेर पुराना हो तो बजट फोन में यादा सौट्वेर अप्डेट से, CPU स्लो हो जाता है क्या, अब मेगा कॉलाइब वीडियो एं लाइब कॉलिंग कब आएगा, भाई लाइब कॉलिंग करते हैं, बहुत जल्दी आपने अच्छा याद दिलाया, लेटेस जो भी सौफवेर से, अपसे, गेम सुगर है, इसलिए हमको लगते हैं, इसलिए हमको लगते हैं, पर फोन जो है, वो स्लो हो गया है, क्योंकि ये जो है, सेटप ये मेरे घर में नहीं है, आपको बता दूँ, ये मेरे घर के अलावा एक और जगह है, वहाँ पे है, तो ऐसे में मिंटेन करना दो मुश्किल होगा, अगर मैं ट्रेवल कर रहा, उनका ध्यान कौन रखेगा, तो इसलिए देखते हैं, अगर कभी सारे passes हैं, दिल्ली और मुंबई के लिए, लेकिन आप मेंसे बहुत सारे लोगों ने participate किया है, तो आपको I think कि दो-तिन दिन में emails आ जागें, confirmation कि भईया, आपको pass मिला है, दिल्ली का या मुंबई का या नहीं या जो भी है, अगर मिला होगा, अगर नहीं मिला होगा, तो ये मेरी मजबूरी समझो कि या लिमिटेड सीट्स हैं, लिमिटेड पासिज हैं, तो ऐसे में सभी को तो नहीं मिल पाएगा, लेकिन अगर आप आते हो, हम मिलते हैं, तो भाईया, खूब मज़ा आने वाला है, meet and greet में, और उसके अलाबा, show तो रहेगा ही बाद में अपना अगला सबाले महेंग का बोलते हैं कि अगर OnePlus 5T और Google Pixel 2 XL में से कोई फोन लेना हो तो कौन सा लूँ, भाई देखो, डिपेंड करता है कि आपकी priority जो है वो camera के उपर कितनी है, मतलब ये Pixel 2 XL है, काफी कमाल phone है, जो camera है वो मतलब मज़ा आता है, इसको यूज करके, मैंने selfies क्ल focus रखना है, अगर आपको चाहिए कि हाँ, एक all-rounder सही phone मिल जा सही की मैं तो OnePlus 5T बहुत अच्छा option है, अगर आपको चाहिए कि best camera मिले मतलब कमाल updates वगरा सब कुछ, तो Pixel काफी अच्छा phone है, अगरा सवाले चुराग का बोलते हैं, गुरू जी आपका favorite subject कौन सा है, 2008 के end त fabrication वगर है, तो वो एक अलग चीज़ बन जाती है, जहां तक बात है, हमदवाद meet-up की तो भजा कोशिश पूरी देगी, 2008 के end तक हमदवाद meet-up हो जाए एक बार, तीसरा सवाल है, fanfest का, तो stage दोने जगा पर करते हैं, दिल्ली में भी stage है, मुई में भी stage है, तो दोने जगा पर करेंगे, बन perform, इसके लाए वहाँ पर meet-and-greet भी होगा, red carpet भी होगा, तो इस बार, जो है, full-on चीज़े आने वाली, fanfest में, उमीद है, कि आपको पसंद आएगा, अगला सवाल है, पर मुर्तिन जाएगा, बोलते हैं, गुरु जी, I am in college, I don't have camera and background, how to make videos better than you, मुर्तिन जहां तक बात है videos की, तो background से फरक नहीं बढ़ता, camera कौन से फरक नहीं बढ़ता, आपको जो phone है, आप उसे को use कर सकते हो, जितना हो सके होतना natural light में shoot करो, और बाकि वीडियो का जो असली मसाला है ना, वो सिर्फ यह होता है, जो मैं बोल रहा हूँ वो, अभी अगर आप अ वीडियो यार क्या करें, डिले पर डिले पर डिले हो रहा है, लेकिन बहुत जल्दी आजए कि रहा है, अमदाबाद की तो यार, अमदाबाद, गुवाहाटी, कोलकाता, बुवनिश्वर, मतलब यह जो cities है न, इंदो और वगर है, मतलब इतना प्यार सा हो गया है, मैंने मीटप किये, जितने भी तो मतलब यार, दिल खुश हो गया था, हाला कि वो पिछला अप्रिल की बात है, जो बाकिस दी रिसता, अरदवात के दर मैंने क्या था, I think September में मेरे क्याल से, तो दुबारा होने वाले हैं, बहुत जल्दी, और planning करें कि कुछ और अच्छा करें, क इसे करिए वो एक रूम टूर होगा, जहां पर ये मेरा वर्क स्टेशन है, उधर मेरा लगा है इंट्रेमेंट के लिए, एक्स बोक्स और टीव अगर है, इधर एक सेकेंडरी वर्क डेस्क है, उस तरफ कुछ बैठने के लिए जगह है, तो वो सब वीडियो तो आई जाए कोई फेवरेट नहीं है, वो मेरे को मालू है, फेवरेट जो है, वो तो फिर सारी है यार, अगला सवाल है, यहां पर प्रथम मुंद्रा का बोलते हैं कि, what was the total cost to make this lit setup, it's weird to ask such question, but as a TG family member wished to ask it, hope you are not offended, अरे नहीं भाई, मैं कभी offend नहीं होता है, जहाद एक बात है, cost की तो मैंने कभी अंदाजा खुद नहीं नहीं लगाया, क्योंकि इसका काम शुरू किया था, मैंने actual में December में, तो December में कुछ जैसे, for example, walls वगरे थी, उनको paint कर रहा है, जो wooden flooring थी, मैंने वो complete करवाई, मैंने कुछ और basic basic काम किये, उसके बाद भी बीच में थोड़ा सा काम slow हो क्योंकि मैं travel कर रहा था, उसके बाद मैं दुबारा से कुछ काम चालो हुआ, कुछ-कुछ नहीं items लिए, तो ये मतलब अभी तक मैंने calculate नहीं किया है, क्योंकि बस खर्चा जो है, वो टुकड़ों में होता रहा, लेकिन जब मैं detailed video बनाऊंगा, complete tour की तो आपको बताऊंग लव यू भाई, लव यू टूब मेरे भाई, जहां तक बात हैं unboxing की, तो वो जो style है रहा, वो reserved है, कुछ-कुछ special devices के लिए, for example, pixel एक कमाल phone था, note 8 एक कमाल phone था, geophone एक interesting phone था, s9 एक interesting phone है, तो इस तरह के जो phones होते हैं न, उनकी videos थोड़ा बनाने में interest भी आता है, कि हाँ य अकेला इंसान तो बेसी बिस बनानी पाएगा न, अगला सवाल है कारती के का बोलते हैं कि गुरू जी मुझे एक नया phone लेना है, तो क्या Samsung Galaxy S9 Plus लेना ठीक रहेगा, या वेट करू OnePlus 6 के आने का, या फिर Note 9 के आने का, please answer, too much confused, भाई आप Note 9 तक पहुंच गया, मतलब आप त अगला सवाल है आप ये टेकनिकल डॉक्टर जी मस नाम है, लेकिन अच्छी बात है आप डॉक्टर बना जाते हो, तो डॉक्टर बनते बनते आप साथ में टेक में दिमाग घुसा सकते हो, नाम भी काफी कमाल है, टेकनिकल डॉक्टर जी मसा आएगा देखके, अगला सवाल है आप ये पठान समीर खान का बोलते हैं कि मैं आपसे दो मेने से सवाल डाल रहा हूँ, लेकिन एक बार भी नहीं लिये, सौरी मेरे भाई नहीं ले पाई, क्योंकि सवाल बहुत सारे होत या फिर आमिर खान की दंगल हो, मुवीज भाईया साही कमाल बनती है, अपने बॉलिवुड में काफी हद तक तो ऐसे में सभी पसंद हैं, और इसके अलावा और भी बहुत सारे फेवरेट्स हैं, जहां तो बात है, स्टार्बक्स तो या स्टार्बक्स आले कि मैं इतना श ना, इलेक्ट्रिकल के इतना नॉलेज नहीं है, विकॉज मैंने पढ़ाई नहीं करी, लेकिन हां, मैं खुद पढ़ क्या को बता सकता हूं कि जो इलेक्ट्रिकल अपने घर में आता है, मीटर जहां पर होती है, डिस्ट्रिबूट बिजली अपने घर के हरे कमरे में हरे कोई खुद को इतना नॉलेज नहीं है, विकॉज मैंने कभी वो चीज पढ़ी नहीं खुदने भी, लेकिन हां, अगर आपकी डिमांड है, तो कोशिश करोंगी, वो वीडियो आपके लिए बहुत ही जल्दी आ जाएगी, अगला सावाले तुशार का बोलते हैं कि भाई, आप सबको सर बोलने से मना क्यों करते हो, और कोई अच्छा सा एडिटिंग आप, बता दो भाई, वाइंज एडिट करने के लिए, देखो भाई, जहां तक बात है, सर ना बोलने की, तो मैं सर नहीं हूँ न, मेरे को तुरने किसी कुईन अलजबेत ने दे दिये उपाधी क इसले पर वो खुद को पसंदी आता, गुरूजी बोलो के वो चलता है, क्योंकि वो नाम है, टेक्निकल गुरूजी तो ठीक है, चलो चल जाता है, लेकिन उसके लावा सर बोलना मतलब लगता है, तो अजीब सा लगता है, और जहां तक बात है, रिटिंग आप की तो आप आईफोन है तो आई मूवी, उसके लावा फिल्मोरा यूज कर लो, मुवाइल फोन के अंदर भी, कंप्रूटर के अंदर भी सलता है, फिल्मोरा, उसके लावा, साइबर लिंक का आता है, पावर डिक्टर वो यूज कर सकते हो, तो एप सर्च करो, आप बिसे कैन मास्टर ह हैं कुछ फ्री हैं कुछ पेड हैं 1200 रुपे कि अगर आप खरीद भी लोगों को फ्रेक नहीं बढ़ता बाद में एट लिस्ट आप एडिट सुकून से कर पाओगे अगला सवाल है अश्वनी का बोलते हैं गुरूजी चूज वन फूरूटी या फिर माजा फूरूटी का टे फूरूटी या फिर फोर्ड मस्टांग या मस्टांग के अगर शेल भी कोब्रा हो तो मजा आएगा अधर्वाइस हुराकन चपाती या फिर पूरी कुछ भी हो खाने के मामले को फिरक नहीं बढ़ता कुछ भी हो कैसा भी हो सब चलता है अच्छा होना चाहिए और अगला स कुछ वामल में पसंद है कुछ वामल में समसे लिकने मुरको सिर्फ एक फोन चाहिए कि दूसरा फोन अलाव नहीं है मेरे को यूज करना तो मैं समसंग यूज करूंगा शाओमी या फिर ऑनर डिपेंड करता है अगेन बजट पे और कौनसे फोन पे लेकिन शाओमी मोस्ट केसिज में और काम कर देता है कैमरा थोड़ा बसकावरेज रेता है जीओ या फिर एटल ये भी डिपेंड करते है कि मैं कहां पे हूँ मैंने कई पर देखा इंडिया में मैं मुंबई में था एटल बिलकुल काम नहीं करता मतलब मैं मर गया कॉल करके भाई पाच-पाच बा पर देखा बी है समझा भी है जाना भी है तो कृकेट है त्रह वह द्यूड़ी है की हब दिफाइब मतलब देखो आप आज चीज चाते हो कि आपको ये एक फोन खरीदना है मालो और आपने बहुत पैसे जुटा है फोन खरीद लिया वो happiness temporary है तो वो मज़ा नहीं आता आप खुश भी हो गए लेकिन अगली पुला पुदास भी हो जाओ को सकते इसी बात को लेकि मेरे लिए happiness का मतलब ये सुकून, सुकून मतलब ये कि आप अगर दिन बर महनत करके काम करते हो और अगर आप आप को आके बिस्तर पे जब लेटे हो बिलकूर रिलाक्स हो कि हाँ, हाँ, काम डन वो happiness है happiness वो कि जब आप अपने परिवार को खुश रख सको, आप उनकी ज़रोते पूरी कर सको, आप उनको जो है वो time दे सको, आप उनके अपने time बिता सको वो happiness है, दोस्तों के साथ मिलके एकदम crazy काम कर सको, कहीं भी घूम फिर सको वो happiness है, मतलब बहुत सारी बाते हैं happiness को लेकिए और मेरे लिए simple बता हूँ तो मेरी माँ खुश, मैं खुश happiness ही happiness है, अगला सवाल है आप अभिशेक पांडे का बोलते हैं गुरूजी प्लीज कोई एक सवाल उठालो मेरा बस एक आखरी सवाल आपसे अच्छा आखरी सवाल लेगा टेक्निकल गुरूजी चैनल बनाने कर क्या मकसद था और आपके दिमाग में आइडिया कैसे आया यार देखो मकसद ना सिर्फ इतना है कि इंडिया में मेरे को ऐसा लगता है कि टेक्नलोजी जो है ना उसकी लाइन में अगर आपको आगे जाना है तो इंगलिश और हिंदी को लेकर रहे हैं बहुत बड़ी मतलब मैं बोलूँ तो बैरियर सा बन जाता है कि अगर आपको इंगलिश नहीं आती तो मेरे को लगए estás recording बन जाता है कि अगर आपको इंगलिश नहीं आती तो मतलब आप नहीं परदपा हो गया तो वो मेरे को चाहिये था कि यार वो नहीं होना चाहिए हम याँ बात कर रहे है एक दम high tech NASA की, stroke की वगरे वगरे लेकिन कर रहे हैं अपने खुद की language में दूसरा एक और इंडिया में ही रहता है कि बहुत बार मैं देखा है कि technology की factor में बहुत सारा मतलब ना वो है क्या बोलतों उसको misinformation है कि लोगों को कही बार चीजें पूरी तरी के से नहीं पता है थोड़ी अधुरी उत पता है तो मैं लगता है कि यार जो मैंने कुछ थोड़ा बहुत अगर सीखा है अगर मैं वही चीज थोड़ा आसान करके masses तक पहुचा सकूँ तो वो काफी अच्छा होगा और बस यही मकसद था और इसले चैनल शुरू किया है और बस अब चल पड़ा है 1500 वीडियो से उपर वीडियो बन चुकी है चैनल के उपर और उम्मीद यही करता हूँ कि आगे चल के और बनाता रहूँगा मतलब मुझे वो दिन देखना है जिस दिन आप टेक्नलोजी से उड़ावा कुछ भी अगर सर्च करते हो और अगर सर्च जिर्ल्स के अंदर मेरा चैनल कहीं नहीं कहीं आता है अपने कुछ वीडियो आती है वहाँ पे तो वो सुकुन मिलता है कि हाँ भई हमने वो सब तो कवर कर लिया है अगला सवाल है आँ पे सौमें त्रिपाटी का बोलते हैं कि भाई I wanna take some over the year headphones which will be better wired or wireless if then which brand is good prices जिन पंदरा सो रुपे अच्छा सजिस्ट कर दो I am a rough user यार देखो ना मेरे को idea नहीं इतना actually कि उस budget में कौन से अच्छ होंगे लेकिन आप अगर चेक करोगे मुट्रोला का तो आपको option मिल जाएगा उसके लब आपको अच्छा rough and tough अच्छा rugged design या अच्छी quality वाले शायद उस range में ना मिल पाएं अगला सवाल है अभिशेक पांडे का अच्छा वापी से आगए पांडे साथ पहले वी थे घुरुजी फर्स्ट अफॉल वेरी वेरी congratulations to complete 5 million subscribers on your YouTube channel I wish you a good you have completed soon in this year 10 million subscribers okay ठीक है I am your big fan, please meet up in Delhi fan fest, मेरे भाई fan नहीं है हम दोस्ती अच्छे हैं, बहुत बहुत शुक्रिया आपकी शुक्कामनाओं के लिए और मुझे पूरा परोसा है कि हम सभी मिलके नहीं 10 million जो है वह complete करेंगे तो 10 million के target अपन रखते हैं अगले साल मेरा birthday अगले साल 7 मही 2019 तक अपने को चीए 10 million तो वैसे में आप ही का support रहेगा भाई हम करते हैं पूरे जान दकाते दिली fanfest की तो बिलकुल कोशिश रहेगी कि मैं आपसे मिल पाऊं और खूब मस्ती मुदा करने वाले fanfest इस बार दिली हो या मुंबई अगला सवाले आपे करेंगा बोलते हैं कि भाई हम ये sim से net चलाते हैं कहां जाता है उसका क्या होता है यार देखो होता ही है कि जो आप net चलाते हो basically वो information है अब वो information जो है वो कहीं किसे server में stored है वहाँ से उटके आपके phone के screen तक आ रही है आप उसको देख पा रहे हो कुछ cases में आप उसको download करके store कर लेते हो कुछ cases में वो बाद में हट जाता है जब आप वो page हटा देते हो तो basically वो information है जो पूरी दुनिया में फैल रही है for example यहाँ मेरे computer के अंदर कोई movie store है और आप अपने घर बैटे कोई movie देखते हो तो वो movie यहाँ से उटके आपके screen तक जा रही है और आपने देख ली तो किस्ता खतम पैसा हजम तो आपका जो data है जितना आपने use किया वो जो traffic था जो information जा रही थी आगे पिछे उसके अंदर consume हो गया तो यह है बड़ा simple सा funda अगला सवाल है यहाँ पे देवाशीश का बोलते हैं कि आप क्या हमसे नराज हो नहीं भाई मैं बिल्कुल नराज नहीं हूँ मेरा tweet क्यों ने लेते हो भाई लेने का reason सिर्फ यह है कि बहुत सारे सवाल होते तुम्हें भाई आप पिकनी कर पाता हो कई बार सभी के अगला इनको यह लिखते हैं कि जो idea है न वो कुछ सोचा है मैंने फिलहाल और उमीद है कि आपको पसंद आएगा काफी surprising होगा शायद आपने सोचा नहीं होगा कि ऐसा भी हो सकता है क्या तो अपने guesses बनाए रखो और उसके बाद में वो कुछ मैं content अपने channel के उपर भी लेके आऊँगा उमीद है कि आपको वही पसंद आजाएगा अगला सवाल है पर पवन का बोलते हैं कि आप Hindi टाइपिंग भी English जैसे fast करते हैं बोलो Guruji बारे बे मुझे tech talk में जरूर अच्छा बाइद आको बात ऐसी है कि English टाइपिंग मेरी fast है ठीक ठाक fast है मतलब मैं वह accurate नहीं करता है ASDF पे अपने हाथ टिका के लेकिन हाँ मैं काफी fast typing कर लेता हूँ जान दक बाते हिंदी typing की तो वह काफी fast होती है मेरी क्योंकि मैं use करता हूँ websites बहुत सारी होती है time off कर देते हो या फिर airplane mode में charge करते हो या फिर on करके charge करते हो या फिर net on करके love you भाई देखो बात ऐसी है हमने phone को charge किसे करता हूँ दिनवर phone को इस करता हूँ सुबह से लेकर रात तक रात को phone की battery जितनी भी हो 30%, 15%, 20%, 25%, 50% जो भी है 11 बर लगाता हूँ charge में सभी phones को सुबह तक वो charge होते रहते है होते रहते है, होते रहते है normal रहते है, on होते है phone बस होता है silent रात के time पे सुबह उठता हूँ charge से निकालता हूँ दिन अपना करता हूँ continue ये है मेरा charging pattern बीच पीच में कभी बैटरी कम हुई तो कभी office में charge में लगा लिया कभी गाड़ी में लगा चार्ज में तो वो अलग है top up करने के लिए लेकिन रात बर सो रहा होता हूँ phones अब के सब charge होते है अगला सवाल है यहाँ पर प्रिंस का एक बर वापिस से अगला सवाल है कुंदन का बोलते है कि आपको बिहार का क्या अच्छा लगता है बाई बिहार का में उनको कुंदन बहुत अच्छा लगता है यहाँ जबलपूर का बार हो बहुत है जल्दी हो तक बात है 80% की तो पहले तो आने दो माले अभी से सपने मत पकाओ कि नोट नहीं ले लूँगा है नोट ये टे लूँगा ऐसा लूँगा ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा नहीं अभी फोकस करो पढ़ाई पर क्या पता 80 की जगा 90 आ जाएंगे 95 आ जाएंगे तो आप एक्जाम एंड हो गया क्या करूँ अब I love your videos निकल वे एक काम करो आपना अपने साथ में लोगे खंबा निकलो कहीं भार सड़क किनारे कहीं तोला सा जहां पर अच्छा जमीन हो वहां पर खड़ा खो दो वहां पर उस खंबे को गाड़ो उस पर चढ़ो उतरो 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 movies देखना इससे बढ़िया अगर आप कुछ नया सीख सकते हो या किसी कुछ नया सिखा सकते हो इन दोन में से आप एक कम करो लो काफी मजा मिलेगा अगला सवाल है आप हर्शित का बोलते हैं कि गुरू जी आप Samsung के so called budget phones पसंद क्यों नहीं करते हैं और आप Xiaomi को बहुत पसं बहुत अच्छी value प्रवाइड करते हैं इसलिए मुझे Xiaomi पसंद है और Samsung के तो भाईया ये on 7, Prime, J5, J3, J2, J Max जो भी है घटिया, बेकार, third class phones है फिर ये उनको promote करते हैं कि भाईया ठीक है ये J7 on 7 best phone है ये है वो है मुझे यार ये ना ढूंग नहीं पसंद है मतलब Samsung के flagship phones बहुत कमाल है ये जो S9 Plus है ये बहुत बहुत एकदम काफी अच्छा phone है यार लेकिन मुझे ये नहीं पसंद हो नहीं पसंद मतलब अगर को budget phone है तो ये है मेरा बड़ा simple सा opinion अगला जवाल है प्रतीक का बोलते हैं कि how to be free in front of camera देखो भाई ये camera ये camera कहना है खिड़ बात करते हैं तो यहाँ पर समझ लो कि जो सामने camera है ये एक इंसान है और आप इससे बात कर रहे हो तो ऐसे में किस बात का retake किस बात का डर किस बात की गवराहट खुल के आजओ वीडियो बनाओ और डाल दो internet पे बाद में लोग बहुत पसंद करेंगे अगला सवाल है प् मैं हूँ मैं ही सारा काम करता हूँ वीडियो बनाना एड़ेट शूट अपलोड बाकी काम सुबह शाम जो भी है सब मैं ही करता हूँ तो फिलाल के तो मैं प्लैन नहीं कर रहा हूँ लेकिन अगर आगे जुरत पढ़ी expansion की तो आपको मैं जुरूर बताऊंगा अगला सवाल कि अगर आप ले पाओ 43 इंची तो शाहिए थोड़ा सा और अच्छा रहेगा थोड़ा सा महंगा है लेकिन ऐसे में आपने टीवी एक बार लेना है उसके बाद में आपको एटलीस 45 साल चला रही है 32 इंच आज के ताप थोड़ा सा चोटा लगता है लेकिन डिपेंडिंग कि आप कहां पे लगाने वाले हैं सामने उसके जगे कितनी रहेगी वो आपको देखना आपको करना है फैसला लेकिन 43 का लोगी तो शाहिए थोड़ा सा बेटर हो जाए और इसमें थोड़ा सा वेट कर लो अभी वीव जो है वू टीवी वाले वो कुछ अपना नया लेके आ नहीं मेरे भाई when we delete anything from our mobile then where the app or file will go भाई देको file या app वो वहीं रहती है जो ट्रांजिस्टर से हैं वो charge hold करते हैं 0 1 वो denote करते हैं ऐसे में वही मिलाके बनाते हैं आपके files को जब उनने को file delete कर दी तो basically आपका जो OS है वो ये भूल जाता है वो अपनी list में से delete कर देता है कि ह मैंने यहां भी कुछ store किया था लेकिन जो storage है उसमें आपके file एक्चुल में वहीं रहती है जब तक आप उसी location पे कुछ और चीज को rewrite ना कर दो अगर आप चाहो तो बाद में recover भी कर सकते हो basically यही fund है मैंने एक video बनाया है by the way आप इस बारे में जाके check कर सकते हो अगला सव इस बोलते हैं कि वीवो या ओपो दोनों लेने क्या एक हाथ में वीवो एक हाथ में ओपो और फिर फोटो खिचाएंगे ऐसे लेके सामने यह camera मतलब इतने megapixel होगे confused हो जाएंगे कि selfie इस phone से लें कि इस phone से लें कि कहां लगाएं कि कहां चापें मतलब क्या मैं बूलू यार जियो या BSNL या BSNL मेरे इतना भरोसा नहीं है मतलब वो ट्रस्ट बना नहीं मतलब पता नहीं कहीं क्यों नहीं तो जियो comparison में फ़ला से बहतर काम करेगा शायद नागपूर या फिर गोंदिया नागपूर चलते हैं गोंदिया नागपूर के असपास है कही है मेरे को मालूम है लेकिन exactly कहां पर वह मालूम नहीं और शायद नागपूर के असपास है कि महराश्टर में Orange या Cabbage Obviously Orange भाई, पता को भी किसको पसंद है लेकिन Orange से याद है कि नाखपूर Meetup करो भाई आप संतरे की पेटी तयार रखो मैं आता हूँ और Meetup भी करते हैं संतरे भी खाते हैं बड़ी है नाखपूर के यहाँ बें बोलते हैं सरदा सवाल एक बोलते हैं गुरुजी आज तो मेरा सवाल ले लो ये आप डाड़ी क्यों बढ़ा के रखते हो भाई देखो डाड़ी की कहानी ऐसी है 2016 दिसंबर की बात है 2016 दिसंबर में ये हुआ कि एक कैमपेंड शूट हुआ YouTube का See Something New जिसका आपने टीवी में आड़ देखा उसके होर्डिंग्स लगे उसके YouTube पे आड़ आए वगर है वगर है उस टाइम पे जब वो शूट हुआ मेरी डाड़ी थोड़ी सी बड़ी हुई थी तो वो डाड़ी में सब कुछ शूट हो गया जब वो गया तो सामने वो कर रहा हूं इसे लिए चलती जा रही है अभी आगे कभी हुआ अगर सीन तो भया हटाऊंगा फिलाल तो यही चलने वाली वाली वाइव देखता हूं कि बैटरी कहीं लोना हो रही हो नहीं बैटरी वाइन की रिकॉर्डिंग टाइम का है 29-29 के बंद हो जाता है तो अभी अगला सवाल है यहां पर टेक्निकल गुरुजी जी वाइफ नहीं बहुत टाइम है शादी में है मुहमद सल्वान बोलते हैं कि भाई आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि आप मीटिंग में हैं और आप भूल से कहें हेलो मेरा नाम है और आप देखने टेकनिकल गुरुजी च सेले शुरू करते हैं एक दम स्वीड में भाई अभी तक तो हुआ नहीं है उम्मीद करते हैं कि आगे भी ना हो क्योंकि अगर होगा तो कभी फनी होगा लेकिन हाँ एक बार अगर हो जा तो मजा भी आ जाएगा श्रीधर बोलते हैं कि राइट वुड यू लाइक टू गो अगर होगा जाएगा तो कुशिश करते हैं कि पांच बिन सब्सक्राइबर्स होने के बाद कुछ बड़ा करने वाले थे मालिक कर दिया ना बड़ा और बड़ा भी करेंगे जिंदा मत करो दस बार दिन रुख जाओ कुछ और बड़ा भी आने वाला है अमोग कोशी बोलते हैं कि आपका बेस फ्रेंड कौन था स्कूल में अमोग भाई मेरा बेस फ्रेंड था स्कूल में जब छोटे होती तो उस टेम पे अक्षट महता जब बड़े वे उस टेम पे अभीजीत सिंग कॉलेज में आया तो हरदीप तो ये दो तिन मेरे खास अच्छे प्यारे दोस्त थे जो दिल के काफी करीब थे और बस यही होता है बेस फ्रेंड तो गिनके होते हैं मतलब अक्षट मेरे को मालूम है नाम उसके बाद में भिजीत मेरे को मालूम है कि वो काफी क्लोज था उसके अलावे गौरफ शर्मा था वो काफी क्लोज था उसके बाद में कॉलेज में आयों हरदीप साथ में अश्वणी, साथ में दिप्ती तो मतलब Von वो एक अलग ही होता है alien close nestsnager, दोस्त, और बस, यही थे मेरे भी, अभी भी हैं वो सभी दोस्त मेरे, रोईत बोलते हैं कि गुरूजी आप मेरे लिए प्लिए प्लिज बोल दो कि रोईत अडिदी को प्यार करता है, प्लिज आप मेरे बात क्भी दे उते हो, अदिती बात सुननो Ruhid की वो आपसे बहुत पियार करता है तो Ruhid को पियार करता है लेकिन क्यों करता है वो मिल को नी मालूम बस करता है इतना मालूम है वो भी Ruhid ने बोला है इसलिए जो उन्में बोलते हैं कि गुरुजी आप Twitter और Instagram पे उससे कुछ फराख नहीं पड़ेगा, अगर follow कर विले तो भी यह मैं यूज नहीं कर पाऊंगा, उसको देखने के लिए सामने ले इंसान को, मैं यह होता है कि भाईया, मैं खुझ से कुछ आप तक कहना चाहता हूं मेरी बात, इसलिए मैं इन पर अकाउंट्स बना के यह वाला पोस्टर काफी कमाल है, how do you manage your time in lot of these things, for me it's sometimes quite difficult to manage this time, by the way love your content, thank you मेरे भाई, बात सिर्फ ऐसी है कि time जो निकल जाता है, चीजों पर फोकस कर लेता हूं, थोड़ा सा काम को डिवाइड कर लेता हूं, आपने आपको करता हूं बिलकुल टार्गेट तरीके से फोकस अगर आपके लिए रोजाना ऐसी वीडियो लेकर आता लेता हूं, व्लाग के लिए इतना ही दोस्तों, जैहन्द वन्दे मात्रम